हेलो गाईज और स्वागत है आप सभी का विकास हो इनुवस्टी में और आज मैं आप सभी को code blocks with mingw compiler के साथ इंस्टॉल करना बताने वाला हूँ तो चले आए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आप google.com open कर लिजिएगा और यहां पर आप सर्च करोगे code blocks just code blocks just code blocks आप select कर लेंगे and enter कर लेंगे अब जो हमारे सामने सबसे पहली साइड को लेगी code blocks.org इसको आप ok कर लिजिएगा अब यहां पर साइड में देखेंगे आप यहां पर हमारे साथ कई सारे टैब मिलेंगे आपको download tab में क्लिक करना है जैसे आप download tab में क्लिक करेंगे तो हमारे सामने यहां पर downloading की कई सारी option दिखाएगा download the binary release, download the source code and retrieve source code from sbm हम download the binary release पर क्लिक कर देंगे अब binary release में यहां पर भी हमको तेन प्लैटफॉर्म यहां पर शो कर रहा है Windows, XP, Vista, 7, 8 and 10 and Linux and Mac ठीक है जो भी आपका operating system installed है उसको आप यहां से चूज कर लिजेगा ठीक है Windows वाले यहां पर क्लिक कर लेंगे Linux वाले यहां पर Mac वाले इसमें क्लिक कर लेंगे मेरे पास Windows system है तो मैं यहां पर इस लिंक पर क्लिक कर रहा हूँ अब देखें यहां पर मेरे पास Windows, Microsoft Windows के लिए कई सारे setup यहां पर open होगे code blocks setup, code block setup non admin, code block no setup, code blocks minjw setup, code blocks minjw no setup ठीक है और यहां पर देखिए 32 bits लिखा है, जिसमें 32 bit लिखा है, मतलब 32 bit Windows के लिए है, जिसमें 32 bit नहीं लिखा है, simple वो 64 bit Windows के लिए है जो भी आपका system हो, 32 bit हो या 64 bit वो आप यहां से देख के चूज कर सकते हो, ठीक है, मेरा 64 bit है, तो मैं यहां से चूज करूँगा, जिसमें 32 bit नहीं लिखा है और हम आज इंस्टॉल करने वाले हैं core blocks, इसको editor को minjw setup के साथ, ठीक है guys, यह वाला हम आज इंस्टॉल करेंगे, core blocks with minjw compiler और यहां पर हमारे पास downloading के दो source दिये हैं, phoshub and sourceforge.net, ठीक है, तो हम sourceforge का use करके इसको download करते हैं, क्लिक कर लेंगे यहां पर लिखा है, download will start shortly और अब यहां पर install होना हमारा शुरू हो जाएगा ठीक है, अब यहां पर देख सकते हैं, हमारा code blocks editor download होना start हो गया, ठीक है, जो कि इसका size है 140 MB, ठीक है, depends करेगा आपकी internet speed के ओपर कि कितना time लेगा यह तो wait करते हैं इसका, मैं कोई भी step skip नहीं करूँगा, क्योंकि कई बारी ऐसा हो जाता है कि जो beginner होता है, वो कई सारी step उससे miss हो जाते हैं और problem आती है, ठीक है, तो मैं कोई भी step miss नहीं करूँगा, अगर आपको यह step पूरा पता है, ठीक है, आप ऐसा कर सकते हो कि वीडियो को आप skip करके next के लिए जा सकते हो, ठीक है वीडियो को आप आगे अपना, जब हमारी code locks की installation पूरी होगी, वहाँ पे आप skip कर दो, मैं कट नहीं करूँगा, ठीक है, क्योंकि मैं पूरी वीडियो जब भी में बनाता हूँ, आप सभी को पता होगा, मैं कोई भी step बीच में से कट नहीं करता हूँ, जितने भी मेरी वीडियो बनी पड़ी है, मैंने कोई भी step बीच में से कट नहीं किया है यही मेरा एक है कि जब भी मैं सिखाता हूँ तो मैं प्रॉपरली सखाता हूँ ठीक है ताकि ऐसा ना लगे कि मैंने कुछ बीच में से कट किया हुआ है क्योंकि कई बार यह ऐसा होता है कि कोई टुटोरियल बना रहे होते हैं बट बीचे से कई चीज़े कट होती है तो जो समझने वाला होता हुआ उसको कई चीज़े समझ में नहीं आती है तो ऐसा ना हो मेरे वीवर के साथ तबी मैं कोई भी चीज मिस नहीं करता हूं मैं आपको रेक्मेंड करूँगा कि आप जब मेरा इंस्टॉलेशन ये पूरा हो गया हो वहाँ पे आप वीडियो को अपनी स्किप कर देजिएगा और जो मेरे साथ बना रहना चाते हैं वो बनने रह सकते हैं फाइव मिनट्स बोल रहा हैं वेट करेंगे हों फाइव मिनट्स टू मिनट्स मैं एक वारी फिल से दोर आ रहा हूं जो मेरे साथ बने रहना चाते हैं वो बने रहें और जिने स्किप करना है जो नेक्स्ट को ब्लॉक साइट अप जब हमारा कंप्लीट हो गया वहाँ पे आप वीडियो को स्किप कर सकते हो ठीक है आप थोड़ा 30 सेकिंड, 40 सेकिंड, एक मिनट आगे जा सकते हो विकास उनिवस्टी की जितनी भी वीडियोज है वो आपको सभी ऐसे ही मिलेगी कोई भी बीच में कट नहीं है होई है कोई भी स्टैप बीच में से स्किप नहीं होता है कि जश्ट वेट फॉर 20 सेकिंड स्मूर तो द्यादने अबाद आप सभी का वेट करने के लिए जो मेरे साथ बने रहे थे और जो यहाँ तक स्किप करके आगे हैं हमको भी बहुत बहुत धन्यावाद अब इंस्टाल हो चुका है 140 भी था और 140 भी टोटल यहाँ पर इंस्टाल हो चुका है ठीक है अब मैं इसको उपर क्लिक करके इसको इंस्टाल करने वाला हूं मैं जस्ट क्लिक करता हूँ इसके उपर जैसे मैं इसके उपर क्लिक करेंगे तो हमारा सेटप इंटॉल करेंगे देखिए ठीक है कोड ब्लोक्स मिन डब्यू सेटप एंड नो एंड यस हम कर देंगे यस और यहां से मैं इसको अब कट कर रहा हूँ ठीक है इसको हम इसको क्लोज कर देते हैं यहां पर आप देख सकते हैं जो इंस्टॉलर था कोड ब्लोक्स इंस्टॉलर वो यहां पर शुरू हो गया है हम यहां से next कर लेंगे and यहां पर कुछ permission मांग रहा है उसको हम agree कर लेंगे and then next and then यहां पर आप अपनी जो folder की location है जहां पर आप अपनी code blocks setup को install करना चाहते हूं आप यहां से आप browse कर सकते हो ठीक है path जो भी आप देना चाहते हो ठीक है मैं by default यही रखना चाहूंगा c drive में programs files में core blocks folder done and space required 530 MB space available मेरे पास है 50 GB का कोई problem नहीं है install कर सकते है and हमारा core blocks installation अब यहां पर आप देख सकते हैं शुरू हो गया है जितनी भी फाइलें थी वो extract होनी शुरू हो चुकिए यहां पर मैं आपको बता दूँ कि हमने देखा था जैसे कि जो setup था core blocks का वो लगभग 145 MB का था काफी बड़ा setup था तो उसमें काफी सारे files होंगी simple सी बात है तो उनको extract होने के लिए भी time लगेगा तो फिर से मैं वही बात रहूंगा गाइस मैं step कोई भी skip नहीं करूंगा कर दो यह हम code blocks एटिटर को मिन जी डब्यू कंपाइलर और इसमें मैं आपको विरियेवल सेट अप करना बताऊंगा कि कैसे हम पात सेट अप करते हैं विरियेवल इंवायरमेंट विरियेवल में जाके इसके बाद हम बोई करने वाले हैं बोई इसमें मैं पार्ट इसका बोई है वो इसके बाद होगा कर दो अपको दो यह स्टमारे इंस्टालेशन अब कंप्लीट हो नहीं वाला है अब यहां पर हमसे पूछ रहा है do you want to run code blocks now हम यहां पर no कर गहेंगे and then next and then finish just अब यहां पर आप दे सकते हैं code blocks का यहां पर icon मेरे पास आ चुका है अब हम क्या करेंगे सबसे पहले my computer में जाएंगे my computer में जाएंगे जहां पर भी हमारी location थी code blocks editor को इंस्टाल करने की मेरी क्या थी c-drive and then c-drive में code blocks c-drive c-drive में sorry हमारा पास program files थी and program files में code blocks and यहां पर देखिये हमारा compiler है maingw and यहां पर हम जाएंगे bin में यह वाला आप यहां पर जो आपके सामने address आ रहा है c-drive programs file code blocks mingw bin यह वाला जो आपका address था क्यूंकि इसमें हमारी compiler की file यहां पर हम जाएंगे mingw की file हैं यह हमारा mingw compiler रहेगा code blocks के लिए इसको हम यहां से पूरी जो यह path है इसको हम यहां पर select कर लेंगे और control c से copy कर लेंगे control c से आप पहले copy कर लेजिएगा इसको close कर देंगे ठीक अब हम यहां पर जाएंगे search में यहां पर हम search करेंगे control panel यह देखिए control panel यहां पर आगया इसको click कर लेंगे जैसे हमारा control panel open होगे यहां पर हमारे पास एक यहां पर system का option रहेगा इसको हम यहां पर ok कर लेंगे advance system setting में जाएंगे यहां पर system की properties आएगी उसमें advance में जाएंगे advance में सबसे last में यहां पर रहेगा हमारे पास environment variables लिख कर लेंगे यहां पर देखिए हमारे पास दो variable हैं एक तो हमारे पास user variable है and system variable हम user variable में जाएंगे and new पर click कर लेंगे sorry हम यहां पर पहले path को select करेंगे क्योंकि हमको यहां पर path डालना है तो path में जाके edit कर लेंगे ठीक है path में जाके हम यहां पर अपना new path ही यहां पर देदेंगे यहाँ पर new select करेंगे और यहाँ पर अपना path paste कर लोगे ठीक है यह हमारा path यहाँ पर paste हो गया ठीक है and then okay and then okay and then okay just done ठीक है वह आप कैसे confirm करेंगे कि हमारा जो compiler है वो साइस install हुआ है नहीं हम यहाँ पर search में जाएंगे cmd टाइप करेंगे and then यहाँ पर command prompt आ जाएगा and यहाँ पर देखिए हमारा command prompt open हो गया ठीक है अब यहाँ पर क्या लिखिए जो हमारा compiler था gcc mingw 9.2.0 ठीक है अगर आपके पास यहाँ पर यह information शो हो रहे है अगर यहाँ पर कोई error आ रही है तो आपका compiler successfully installed नहीं हुआ है ठीक है मैं आपको recommend करूँगा अब फिर से सभी जो आपने core blocks menuw install किया है वो उसको फिर से install किजिएगा और फिर से video एक वारी सही से देखेगा और फिर से install किजिएगा ठीक है कट कर लेंगे ठीक है यहाँ पर अब मैं इसको open कर लूँगा core blocks इसको मैं open कर रहा हूं यह देखे हमारा core blocks open हो रहा है यह आईडी core blocks id हम just c c pluses और fortune तिन लेंग्विज को ही कोडिंग करने के लिए use करते हैं ठीक है core blocks से एक ऐसी आईडी है जो just c c pluses के लिए use में आती है बाकी जितने भी बाकी लेंग्विज से जावा स्क्रिप्ट से गरा उसमें यह use नहीं होती है ठीक है तो यहाँ पर हम यह वाला करेंगे no no leave everything as it is ठीक है यह वाला कर लेते हैं and ok कर लेते हैं ठीक है अब हम यहाँ पर अपना new project यहां से create कर सकते हैं ठीक है यहां पर मैं आपको इक वाली बता देता हूं यहां पर हम create a new project में जाएंगे और उसके बाद यहां पर हम अपना console application select कर लेंगे and then go and then यहां से अब अपनी language select कर लेंगे ठीक है हम C++ कर रहे हैं तो मैं C++ यहां पर select कर रहा हूं next कर रहा हूं अब यहां पर देखिए हम अपना project title यहां पर देदेंगे यहां पर देता है test and यहां से आप अपनी location चूस कर सकते हैं जहां पर भी आपको save करना हूं यहां पर देखिए test नाम का एक folder बना पड़ा है यहां पर मैं इसको रख रहा हूं and then select folder यह देखिए ठीक है जस्ट आपकी सारी information यहां पर फिल होगी and next and finish जैसे ठीक अब आप यहां पर अपना प्रोग्राम यहां पर रल कर सकते हो ओके गाइस तो कैसे लगी आपको वीडियो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो informative लगी हो तो वीडियो को like कीजिए share कीजिए और comment जरूर कीजिएगा कोई भी अगर problem आ रही है तो आप comment कीजिएगा अगर आपको कोई दूसरा editor install करना हो तो वो भी आप नीचे comment कर सकते हैं मैं वो भी आपको पूरा tutorial दाऊँगा कि किस तरीके से कौन सा editor हम install कर सकते हैं चाहे वो VS code हो चाहे कोई और हो ठीक है क्योंकि मैंने यह code blocks install किया है क्योंकि मैंने series चलाई है C++ tutorial की और उसमें intermediate जो मेरे हैं उनके लिए मैं यहाँ पर बताने वाला हूँ intermediate user जो है C++ के उनको मैं यह चीज़ पताने वाला हूँ कि code blocks उनके लिए बहुत ही सही रहने वाला है ठीक है जो सारी coding है अब वो हम इस पे अब करने वाले है code blocks में ठीक है और जो beginner है और उनके लिए मैं recommend करता हूँ कि वो dev C++ install कर ले उसमें कोई भी setting compiler को install करने की need हमको नही पड़ती है ठीक है तो मैं recommend कर दूँगा beginner को कि वो dev C++ use करे और जो intermediate है वो code blocks के साथ मेरे साथ चले ठीक है धन्यवाद आप सभी का वीडियो देखने के लिए